चालिश के स्पीट तीन मिनट के लिए हिंदी के इतिहास में भी आपको यही बात मिलेगी मैं हिंदी का कोई विद्वान नहीं हूँ पर मैं अपने अनुभव से कह सकता हूँ कि उसमें भी पिछले 5-600 वर्सों में बहुत अंतर पड़ा हैं तता पहले की और आज की हिंदी मे काफी अंतर हैं इसलिए नव यूग में जब बहें देश की भासा बनने जा रही है तो उसमें थोड़ा अंतर करना भी पड़े तो वह स्विकार कर लेना चाहिए जिससे उसका अन प्रादेशों के लोगों के साथ मेल बैठ जाएं कई अहंदी भासी लोगों ने भी हिंदी की काफी सेवा की है आपके राजजपाल महुदे अहंदिवासी हैं और उन्होंने अपनी भासा की बड़ी सेवा की है यह भी हिंदी के पक्ष में थे और इन्होंने बड़ा योग दिया जिसके कारण हम समिधान सवा में शपल हो सके इनका भी यही विचार है जो मेरा है मैं चाहता हूँ कि इनको भी हिंदी की सेवा करने का अफसर दिया जाना चाहिए उसका फल हिंदी के लिए और देश के लिए अच्छा ही होगा मानपत्र में आपने संस्कृत के संबंद में कहा है मैं चाहता हूँ कि हमारे देश में संस्कृत का अध्यन आवश्यक है क्योंकि दे की बात है मैं आसा करता हूं कि इसकी उन्नती होगी महोदे मैं अपने बारे में कहता हूं चब मैं छोटा था और कालेज में पढ़ रहा था तब रूस और जापान के बीच युद्ध चीड़ा उस समय समाचर पत्रों में जापान के सम्मंद में बहुत सी बातें छपा करती थी उनमें एक बात यह भी थी कि जापान में समुरिया जाती की लोगों ने अपने सब अधिकार वहां के राजा को दे दिये थे उसके बाद जापान बड़ी उन्नती कर सका हम लोग यह पढ़कर आश्चर्य और सराहना करते थे उससे बढ़कर हमारे यहां के लोगों ने सवराज्य इस्थापित होने बाद एक दो वर्स में एक उधारन उपस्तित करके देखाया हम भी अपने हजार वर्सों के इध्यास को नहीं भूलेंगे जो रियासतें अलग-अलग इस्थापित हो गई थी और एक प्रकार से भारत कई तुकड़ों में बटा हुआ था वे सब तुकड़े एक हो गए आज बैटेस भारत और देशी रियासतें मिलकर एक हो गई हैं उसके बाद हमारे सामने यह प्रसन आया कि भारत के लोग केवल स्वराज्य से ही सुकी नहीं हो सकते उसको किसी ना किसी प्रकार सुकी बनाना है इस संबंद में सरकार ने अपनी ओर से प्राहा सभी राज्यों में जमिनदारी और जागिरदारी उनमूलन के कानून उपस्षित के और वे कानून पास हुए हैं प्रसन आता की बात तो यह है कि स्टॉप लगे